हाई गाइस तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो में देखेंगे हम लोग जावास्क्रेप वेरियबल्स तो वेरियबल्स तीन टाइप्स के होते हैं सबसे पहला हम लोग इस वीडियो में जो देखने वाले हैं वह वैर वैर दुसरा है एलिटी लेट और एक है कॉंस्ट लेट और कॉंस्ट लोग लेटर on आने वाले वीडियो में देखेंगे इस वीडियो में हम लोग वार के साथ काम करेंगे ठीक है तो यहांपर कुछी लिखी है यहां लोग स्टेप बाइस्ट एक एक चीज करके देखेंगे तो सबसे पहले देखते कि वेरियिबल्स बनाते तो मैंने क्या लिखा यहाँ पर सावन छोटों में ओके तो देखिए variable कैसे बनाते है simple अपको वैर लिखना है इसके आगे उसका नाम लिखना है variable का नाम है इसके बाद equal to sign देना है जो है assignment operator इसके बाद value डालनी है अब यह जो value है यहाँ पर कुछ भी आ सकता है ठीक है यह बात आपको ध्यान में रखने है और इसी तरीके से बनता है variable यह simple तरीका है इसको कहते है variable बनाना अब यह जो value है यह string value है इसमें कई प्रकार की values आते हैं जैसे हम data types के वीडियो में यह सारी चीज़े रीडिल में देखेंगे data types क्या होता है तो उसमें से एक data type है string और वह मैं आभी आपको दिखा रहा हूं string का मतलब आप वह भी टेक्स टालो गया अगर टेक्स आपको किसी variable में आपको पसाइन करना है तो उसके उसमें आपको quotes डालना जरूरी है एक तो आप double quotes डालिए या फिर single quotes डालिए ठीक है तो यह बात आपको ध्यान में रखनी है और दूसरी चीज़ यहां पर यहां पर double और यहां पर single ऐसा नहीं होना चाहिए दोनों single एक तो दोनों single होने चाहिए फिर दोनों double होने चाहिए यह बात simple आपको ध्यान में रखनी है तो इसको अगर मैं print करूंगा तो आपको simple सा output देगा क्या हम आए हम पहले क्या करते थे सीदा सीदा write करते थे इसके अंधर और मैं चाहता कि मुझे मान लो मुझे मेरा नाम print करना एं मैं इसको control X करता हूं मान लो मुझे मेरा नाम print करना है तो यहाँ पर मैं क्या करता था document.write लिगता था FOR मेरा नाम लेक्टी जाता था कोड के अंदर और मैं यहां पर जा कि isimple refresh अथा नाम प्रिंट हो जाता था लेकिन डाइब्स में ऐसा नहीं होता है बिरिशं कर देखे वेडिब्स में क्या ह्या होता यह मैंने वे ख़र के अंदר मैं काम है वह लिखना है विदाउट कोडस के अंदर सिंपल है यह बात क्लियर हो जानी चाहिए तो इस थरे से बनता है हमारा वेरीबल और इस वेरीबल के अंदर कोई भी वैल्यू आ सकती है ठीक है इसमें आप नंबर भी डाल सकते हैं अगर नंबर डालना है तो मैंने 455 डाल द तो फिलाल इस वीडियो में वेरीबल दिखा और उसके साथ दो डीटा टाइब्स दिखे एक था हमारा स्ट्रिंग और दुसरा जो है अभी मैंने जो डाला है नंबर इसको डिरेक्ली डालना है नंबर डीटाइब्स को हम कोड़ के अंदर नहीं डालते अगर आप कोड़ के हो जाएगा मैं रिफ्रेश करूंगा तो दिखिए आपको 44 मिलेगा यह एक्च्वल में 8 होना चाहिए था तो मैं यहाप और अगर 4 लिखता हूँ तो दिखिए अभी आपको 8 मिल जाएगा बात समझ में आ रही है तो इसी लिए ऐसा कुछ नहीं करना है सिंपल यह थोड़ कुछ होना चाहिए ठीक है यह बात है और कुछ नहीं है तो सिंपल फिलाल मैंने एक नंबर डाला था जो यह एक नंबर डीटा टाइप है सेंपल रिफ्रेश ओके अब मैं क्या चाहता हूँ ओके तो 45 चीक है इसके बाद हम लोग क्या करने वाले थे ओके तो यह क्लियर होगे हमारा माई नेम यहां पर मैं नंबर बगएर सारी चीज़े डाल सकता हूं यहां पर 00 क्यों दिखिए मैं फाइल लिखता हूं रिफ्रेश करूंगा तो यह 00 जब होता है तो वह पूरा राउंड फिगर दे किया तो आप क्या कर रहे हो इस लिफाई नेम में ये जो वैल्यव है इस माई नेम के अंदर आप असाइन कर रहे हो और वही चीज़ आप यहां पर प्रिंट कर रहे है आपको सिंपल सा आउट्पूर्ट यहां पर दिखाई दे रहा है यह 00 था इसके लिए दिखाई नहीं मैं आपको बताता हूं देखिए लेटर स्टार्टिंग में स्टार्टिंग में स्टार्टिंग में या ऐसा कुछ नहीं है इसके अंदर आप माइनें 123 तो माइनें 123 नंबर्स भी डाल सकते हो मैं सेफ किया और रिफ्रेश किया दो देखे सेम आउटपूट डिखाए देगा अब डिजर हम लोग ने यूज की अब क्या बोलता था वो लेटर्ज लेटर्ज भी हम लोग ने यूज करकर देखा हुआ है अब इसके अंदर आप चलिए इसको डॉलर डाल दिया डॉलर डाल दिया और रिफ्रेश दीके तो भी काम करता है सिर्फ यहाँ पर एक कंडिशन क्या है ये सारे चीजी आप यूज कर सकते हो लेकिन जब भी आप आपका वेरियबल नाम लिखते वेरियबल का नाम जब लिखते हो start करते हो तब starting में नमबर नहीं होना चाहिए यह नहीं होना चाहिए अगर मैं यह चीज लिखता हूँ मैं copy करता हूँ देखिए यह पर paste कर देता हूँ और इसको निकाल ले देखे यही पर error दिखा रहा है आपको अब यहाँ पर refresh करूं कर देखे आपको error मिल जाएगा बोल रहा है कि यह invalid or unexpected token ह है syntax error बता देगा और इसको check करना है तो आपको देखिए console में जाके इस line number पर जाना है और line number 36 बता रहा है तो हमें line number 36 पी देखे यहाँ पर error दिखाए देगा simple है तो यह चीज़ आप नहीं कर सकते देखे यहाँ पर क्या बूला है start with a later dollar or underscore हाँ आप underscore dollar डालते हो चलिए dollar valid ह है तो मैं dollar डाल सकता हूं starting में मेरे variable name के अब यहाँ पर refresh करोंगा तो देखिए आपको फिर से एक बार दिखाई देगा फिर इसके बाद underscore भी आप use कर सकते हो starting में तो यह भी हम लोग चलो डाल के देख लिए थे save and refresh ठीक है तो यह चीज़े clear हो गई हमारी अब हम लोग दे refresh करोंगे फिर इक बार दिखाई देगा clear sir okay तो यहाँ पर मैं refresh करता हूं चीज़े clear हो गई है अब names are case sensitive okay तो names are case sensitive का मतलब है यहाँ पर अगर आपने लिखा है my name और यहाँ पर n capital है और यहाँ पर मेरा small n है अगर मैं small n डालता हूं तो भी आपको problem देगा क्यूंकि यह case sensitive ह होता है अगर आप यहाँ पर capital N डाल रहे हो यहाँ पर small डाल रहे हो तो आपको output नहीं देगा वो problem देगा देखिए my name is not defined बुल रहा है आपने जो write की है document.write my name जो बूल रहा है is define नहीं किया है आपने कहीं पर उसको मिल नहीं रहा है script के अंदर समझ में आ रही है बात इसी लिए यह हमेशा same होना चाहिए यही चीज लिखी हुई है यहाँ पर names are case sensitive why and why are different variables ठीक है और कुछ reserve words होते हैं जो javascript खुद के लिए रखता है वो हम लोग use नहीं कर सकते हमारे variable names के अंदर तो हमेशा यह चीज हमें ध्यान में रखनी है ठीक है मैं simple सा मेरा जो पहला था my name वही रखतेता हूं और मैं refresh करता हूं यहाँ ठीक है और एक चीज यहां पदेगी camel case कुछ cases है जैसे title case होता है यह अपर case होता है वैसे जावस की programming language में generally जो developers होते हैं वो यह वाले use करते है camel case और मैं भी हमेशा यह use करता हूं देखिए दो word अगर आप आते हो कुछ लिखते हो variable का नाम my name तो मैं name का दूसरा जो मतलब दूसरा word का जो पहला later है वो मैं हमेशा capital रखता हूं तो इसको कहते है camel case ठीक है और मैं recommend करता हूं आपको यह ऐसे ही लिखना है आपको javascript में जब भी आप variables बनाते हो ओके और दो तीन चीज़े हैं यह भी आप कर सकते हो लेकिन यह सिर्फ दिखाने के लिए इसे रखाए मैंने के कबाब केस ऐसे लिखते है यह सारी चीज़े थुड़ी सी यहां पर दिखाई दिखाए दिए अब यहां तक तो हम समझ गए कि वीरिवल कैसे बनाते हैं वेरिवल में string डाल सकते हैं या फिर वेरिवल में number data type डाल सकते हैं और इसको print ऐसे कुछ किया जाता है और यह सारी नाम्स देखे हम लोग ने मत अब थोड़ा सा आगे जाके वीरिवल में काम करेंगे देखिए यहां पर लिखाए कैन ओवर राइट वेरिवल अभी ओवर राइट वेरिवल का मतलब क्या है मैं अभी आपको पताता हूं अब मैं देखिए मेरा नेम जो है माई नेम है इसमें मैं फिर एक बास ट्रिंग तोगे डाल देता हूं मैं लिखता हूं हमाए सेफ किया मैंने रीफरेश्त किया तो आपको सिंबल सा महीं दिखाए देगा थो अगर मैं चाहता हो कि नहीं मुह बात मी जाके मिन मेरा नाम मुझे change करना है तो आप कर सकते हो अगर मैं यहाँ पर चाहता हूँ मुझे अनिकेट डालना है तो यह आपका अनिकेट नाम प्रिंट होगा मैं यहाँ पर save करता हूँ refresh करता हूँ देखिए आपको अनिकेट दिखाई देगा इसी को कहते है you can overwrite your variables मतलब आपने यहाँ पर एक विरीवल बना लिया मैं माई नेम के नाम से और उसको अमाई दे दिया string value और फिर उसको आपने change कर दिया यहाँ पर तो आप बोलोगे यहाँ पर वार क्यों नहीं लिखा है यहाँ पर वार इसलिए नहीं लिखा है देखे यहाँ पर वार ऐसे नहीं लिखना है फिर एक बार क्योंकि आपने यहाँ पर माई नेम का जो विरीवल है यहाँ अल्रड़ी यहाँ पर डिकलर कर दिया है इनिशिलाइज कर दिया है ठीक है तो इस वापस जब आप लिखते हो सिर्फ उसका वैल्यू आपको चेंज करना है याने रिप्लेस करना याने ओवर्राइट करना है तो इसके लिए लिखने की ज़रूत नहीं है यह ध्यान में रखना आपको ठीक है अब चाहते हो कि आप फि करना चाहो तो देखिए फिर एक बार मैं यहां पर कॉपीपेस करता हूं दो तीन बार फिर भी आपको वह सुशान सुशान ही राइट करके देगा क्योंकि आपकी जो लास्ट वैल्यू है वह है सुशान ओके यह चीज आपको थोड़ा सा ध्यान में रखना है ठीक है अब अब डिकलेर और इनिशिलाइजेशन क्या होता है वेरियबल में अब देखिए यह तो सिंपल पता आपको इसको ऐसा यह जो आप लिखा है अपने जो लिखा है इसको कहते है वेरियबल बनाना सिंपल लेकिन इसको कहते है इनिशियलाइजेशन ठीक है इनिशियलाइजेश लेकिन actual में यह initialize किया हुआ है तो declare का मतलब क्या है जब आप यह सब निकालते हो और आपने simple लिखा है variable my name इसका मतलब होता है declare करना और जब आपने यहाँ पर मैं दूसरी चीज़ बता रहा हूँ my name to equal to आप मैं लिखा इसका मतलब हो गया initialize sorry एक काम करते हैं यह निकाल देते हैं यह निकाल देते हैं इसको कहते हैं initialize clear आप ऐसा भी कर सकते हो आप declare कर सकते हो without value दिये उसको अगर आपने कुछ value नहीं दिये कोई फरक नहीं पड़ता लेकिन उसको initialize ज़रूर करना है नीचे यह में रखना है आपको आप ऐसा कर सकते हो कोई issue नहीं कोई problem नहीं है अभी भी आप चेक करोगे तो मैं refresh करके देखता हूं देखी है आपको symbol अमाई दिखाई देगा तो इसको कहते है declare करना variable declare करना और इसको कहते है variable initialize करना simple है ओके और आगे बढ़ेंगे अब one statement many variables अभी one statement many variables मतलब मैं अगर मानलों आपके पास दहीं वैर आँ चलिए आपके पास चार price है price okay मैं यहाँपर लिखता हूं sorry price one equal 200 variable price two equal to चलो मैं देखता हूं 200 variable price three equal to 300 और variable price four equal to four hundred तो मैंने क्या किया देखी मेरे पास 4-4 variables है तो मैं क्या करूँगा इसको print करने के लिए मैं और एक काम करूँगा तो इसको मुझे 4 को print कराना है तो मैं क्या करूँगा यहाँ पर सबसे पहले तो यह मेरा बहुत बड़ा हो जाने वाला है ठीक है price 1 plus करूँगा फिर price 2 price 3 और plus price 4 तभी जाके मुझे यह चारो variables की print होके दिखाई देंगे मैं देखें यहाँ पर 1000 दिखाई देगा और मैं वो total price को assign कर दोंगा कि क्या करिए आप यह जो चारो की जो values है यहाँ पर ऊपर यह वाले तो आप simple total price में डाल दीजिए और इसको ही print कर दीजिए simple ठीक है आप मैं refresh कर दो तो आपको same output दिखाई देगा correct है तो इसमें यह कहां पर आया ठीक है तो यह अभी मैं बताओंगा आपको तो इसका मतलब क्या है one statement variables one statement variables का मतलब है देखी आपने बार बार इदर वार रिपीट हो रहा है आपका वैर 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 लिखना पड़ रहा है आपको correct तो यह हम लोग कुछ इस तरह से लिख सकते देखी मैं क्या करूंगा इस चीज को control x करूंगा इसका semicolon निकल के comma इसके आगे डाल दोंगा फिर comma फिर हम लोग इसको निकाल के control x यहां पर डाल देंगे फिर comma फिर इसको control x करेंगे और यहां पर डाल देंगे और यहां पर semicolon क्योंकि मेरा last है और यह सब चीज मुझे अभी नहीं चाहिए चीक है इसको मैं delete मार देता हूँ तो चार variables एक के नीचे एक लिखने के बजाए आप एक line में लिख सकते हो यही चीज़ है one statement और ऐसे बनते हैं variables और कुछ चीज़े है variables से जुड़ी जो आपको मैंने इस वीडियो में बताई और यह थोड़ी सी चीज़े आपको ध्यान में रखनी पड़ेंगी क्योंकि यह सारी basic चीज़े हैं और आगे जाके हम थोड़ा सा code करेंगे तो यह basic चीज़े basic concept अगर आपको ओके गाइस तो आई होप आपको यह variable का वीडियो समझ में आया है फिर भी अगर कुछ नहीं समझ रहा है तो आप मुझे comment box में पूछ सकते हो उसका answer में आपको ज़रूर दूंगा तो इस वीडियो में इतना ही गाइस मिलते अगले वीडियो में thanks for watching